हेलो फ्रेंड्स, जैसा कि आप इमेज में देख ही रहे हैं, आज हम इस हार्डवेयर के बारे में बात करने वाले हैं। आज हम turnbuckle के बारे में बात करेंगे, जो कि एक हार्डवेयर का एक टाइप होता है, जिसको कि आपने देखा होगा, जैसे ट्रांसमिशन टावर पे जो लाइन खींची हुई होती है, या फिर जैसे कई बार कंस्ट्रक्शन की जो सिविल की साइट्स होती है जहाँ पे शटरिंग लगती है, वहाँ पे भी इस पार्ट का यूज़ किया जाता है। हाँ, ये अलग है कि वो वहाँ पे डिफरेंट टाइप में होता है, मतलब उसका जो शेप और साइज़ होता है वो डिफरेंट होता है, लेकिन इसका application सेम होता है। तो आज हम turnbuckle के बारे में जानेंगे, इसकी डेफिनेशन, इसके parts, जो turnbuckle के कौन कौन से parts होते हैं, फिर इसके types और installation देखेंगे कि कहाँ कहाँ इसका किस तरह से इसका installation किया जाता है, और फिर लास्ट में एक application देखेंगे कहाँ कहाँ इसको अप्लाई किया जाता है, मतलब कहाँ कहाँ इसके यूसेस होते हैं, विथ snaps और विथ एग्जांपल्स हम इसको समझेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपना वीडियो। सबसे पहले हम समझते हैं turnbuckle की एक डेफिनेशन। turnbuckle एक हार्डवेयर होता है ना, एक टाइप का हार्डवेयर होता है जिसको कि रोप, रस्सी या फिर जिसको स्लिंग, जो मेटेलिक वायर्स की होती है उसको स्लिंग कहते हैं, उसको टाइट करने के लिए यूज़ किया जाता है। जैसे अगर कहीं पे स्लैक आ रहा है या फिर कहीं पे झूल रही है, कहीं पे लूज़ हो रही है, तो उसको turnbuckle की हेल्प से टाइट किया जाता है। ये जनरली जहाँ पे शिपिंग इंडस्ट्रीज़ में मटेरियल को टाइट करने के लिए, या फिर जैसे कई बार ट्रांसफार्मर टैंक या फिर फुल्ली लोडेड ट्रांसफार्मर जाता है तो वहाँ पर भी इसका यूज़ किया जाता है। मेनली इसका ट्रांसपोर्ट और इसमें कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्रीज़ में मेनली टर्नबकल्स का यूज़ किया जाता है। तो चलिए अब parts देखते हैं कौन कौन से parts होते हैं turnbuckle के। सबसे फर्स्ट पार्ट जो आपको एरो में दिख रहा है वो है नट, जिसमें कि जो ये फीमेल पार्ट होता है, जिसमें कि जो हमारा male part means threaded rod जो होती है वो मूव करती है, जिससे बिसाइड हमको स्लाइड करवाना, सॉरी थ्रेडेड पोर्शन में ऊपर लेके जाना या नीचे लेके जाना। और इसमें इंपॉर्टेंट चीज़ ये होती है फ्रेंड्स कि इसमें एक साइड में लेफ्ट हैंड थ्रेड होती है और सेकंड साइड जो होता है वो राइट हैंड थ्रेड होती है। तभी तो एक साइड से हम टाइट करते जाएंगे तो वो टाइट होता चला जाएगा, है ना। तो ये कभी भी निकलता नहीं है। दोनों साइड में, दोनों End फिटिंग्स में कभी भी सेम टाइप की थ्रेड नहीं होती है, दोनों में लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड थ्रेड्स रहती हैं। इसके बाद हमारा नेक्स्ट देखते हैं जो कि है थ्रेड। ये हमारा इंटरनल थ्रेड्स दी हुई है जो कि हमारा मेल पार्ट है, जिसकी हेल्प से हम End फिटिंग को इंस्टॉल करते हैं और लूज या टाइट करते हैं। इसके बाद हमारा बॉडी, ये बॉडी दो पार्ट में दो टाइप में होती है, एक फुली कवर्ड होती है और एक ओपन होती है। ये जो हमारा स्नैप है ये ओपन टाइप का है और जो कवर्ड वाला होता है इसमें हमको थ्रेडेड रॉड नहीं दिखती है इंटरनल साइड से। इसके बाद है हमारी End फिटिंग्स। ये जो आपको हुक साइड दिख रहा है और ये जो आई बोल्ट टाइप का दिख रहा है, ये हमारी End फिटिंग्स है। ये जाके दोनों कॉर्नर्स पे जाके लगती हैं, एक साइड से मतलब दोनों रॉप के दोनों कॉर्नर्स पे जाके लगती हैं और लूज़ और टाइटनिंग या टेंशन क्रिएट करती हैं, जो भी हमको परफॉर्म करवाना होता है। ये भी कई टाइप की होती हैं, वो हम आगे समझेंगे। चलिए अब types देखते हैं कौन कौन से types के turnbuckle होती है। सबसे पहला हमारा जॉ एंड जॉ। इसमें दोनों साइड में जॉ होते हैं, मतलब इसके टाइप का नॉमेनक्लेचर या नाम इसी वजह से दिया गया क्योंकि इसकी End फिटिंग्स उस टाइप की होती हैं।
जॉ एंड जॉ को वहाँ पे यूज़ किया जाता है जहाँ पर कि हमको जल्दी इसको रिमूव नहीं करना होता है, मतलब एक बार इंस्टॉल कर दिया, एक बार इसको यूज़ किया तो ये काफ़ी टाइम तक इसको लगी रहेगी, है ना। इस वजह से इसको जॉ एंड जॉ वहाँ यूज़ की जाती है। वहीं नेक्स्ट है हमारी आई एंड जॉ, जहाँ पर एक साइड में हमको परमानेंट फिक्स करना हो और दूसरी साइड में हमको कई हो सकता है कुछ टाइम के बाद रिमूव करना हो, वहाँ पे आई एंड जॉ का यूज़ किया जाता है। इसके बाद नेक्स्ट है हमारी आई एंड I, जहाँ पर जो हमारी स्लिंग है या फिर जो हमारी turnbuckle है वो परमानेंटली फिट करना है, वहाँ पे हम आई एंड I का यूज़ करते हैं, क्योंकि इसमें कोई भी ओपनिंग नहीं होती और ओपनिंग जो होती है वो स्लिंग में होती है, जिसको कि डी शैकल से टाइट किया जाता है। तो जहाँ पर परमानेंटली फिक्स करना होता है वहाँ पे आई एंड I turnbuckle का यूज़ किया जाता है। इसके बाद नेक्स्ट है हमारी हुक एंड हुक, जहाँ पर कि हमको इमीडिएटली रिमूव करना होता है और फिर लगाना होता है, वहाँ पे हुक एंड हुक का यूज़ किया जाता है। क्योंकि आप देख रहे हैं स्लिंग का तो मैंने बताया कि वो डी शैकल से टाइट किया जाता है और उसमें हुक जनरेट किया जाता है, मतलब एक लूप क्रिएट किया जाता है। तो उसी लूप को यहाँ हुक में दोनों साइड लगाया जाता है और फिर यहाँ पर टेंशन क्रिएट किया जाता है। इसके बाद है हमारा नेक्स्ट है हुक एंड I, means एक साइड में इसमें हुक रहता है और सेकंड साइड में आई रहती है। तो जो आई वाला पोर्शन होता है वो तो परमानेंटली फिक्स हो गया और हुक वाले साइड से हम कभी भी इसको रिमूव कर सकते हैं। इस टाइप की ऐसी application जहाँ पे एक साइड से हमको रिमूव करना होता है और सेकंड साइड परमानेंटली फिक्स करनी होती है, वहाँ पे हुक एंड I type का आई टाइप turnbuckle का यूज़ किया जाता है। चलिए अब इसकी application देख लेते हैं, कहाँ कहाँ इसका यूज़ किया जाता है। सबसे फर्स्ट हम सभी लोगों ने रेसलिंग मैचेस तो देखे ही होंगे WWE के, है ना। तो वहाँ पे जो बॉक्सिंग रिंग में जो रोप बंधी हुई होती है वो एक्चुअली turnbuckle से ही टाइट की जाती है। तभी तो देखिए आप देखेंगे कभी एक रेसलर दूसरे रेसलर को मारता है तो वो रिटर्न आता है, तो वो इसी टेंशन की वजह से उस रोप से रिटर्न आता है। इसके बाद नेक्स्ट है हमारा नेक्स्ट जहाँ पे मरीन टाइम में यूज़ किया जाता है, जहाँ पे ट्रांसपोर्ट होता है जो इंटरनेशनली ट्रांसपोर्ट किया जाता है बाय शिप, या फिर हम लोकल ट्रांसपोर्ट की बात करें जैसे मैंने पहले ट्रांसफार्मर टैंक का, या फिर कोई विंड मिल जा रही है, है ना, या फिर कोई विंड मिल जा रही है, या फिर कोई टरबाइन जा रही है, वाटर टरबाइन जा रही है, तो उसमें भी स्लिंग और या फिर जो रोप को टेंशन क्रिएट करने के लिए ये इसका turnbuckle का यूज़ किया जाता है। इसके बाद नेक्स्ट है हमारा कंस्ट्रक्शन में, जैसे कि मैंने पहले ही बताया था कि जहाँ पे कंस्ट्रक्शन साइट्स होती है वहाँ पे शटरिंग को लूज़ या टेंशन क्रिएट करने के लिए ये इस टाइप की जो शटरिंग्स होती हैं, शटरिंग में टर्न बकल्स इस टाइप की यूज़ की जाती है जो कि क्लोज बॉडी में होती है। इसके बाद नेक्स्ट है हमारा एविएशन इंडस्ट्रीज़ में जो लाइट एयरक्राफ्ट होते हैं वहाँ पे टेंशन क्रिएट करने के लिए या फिर लूज़ करने के लिए turnbuckle का यूज़ किया जाता है। चलिए अब इंस्टॉल देखते हैं किस टाइप से इसका installation होता है। इसका installation बहुत ईजी होता है। चलिए अब देखते हैं। अनस्क्रू End फिटिंग्स, जो भी हमारी End फिटिंग्स है उनको अनस्क्रू कर लिया जाए, मीन जो हमारी पूरी टेकअप लेंथ है, मतलब जितना भी End तक जाएगा, जो हमारे थ्रेडेड रॉड है वो नट के End तक आ जाएगी, वो हमारी पूरी टेकअप लेंथ होती है। मतलब जितना ओपन होगा वो हमारी टेकअप लेंथ होती है। तो सबसे पहले हमारी End फिटिंग्स को टेकअप लेंथ तक ले लिया जाए, उसके बाद इसको उसके बाद इसको जहाँ पे हमको स्लिंग या रोप में लगाना है वहाँ पे इसको इंस्टॉल कर लिया जाए और उसके बाद दोनों साइड से ऑपरेट करके, जिसका क्या एक्चुअली क्या होता है, इसके जो बॉडी होती है ना उसमें बीच में हुक दिए होते हैं, है ना, ऑपरेट करने के। इसके बाद हम उसको रोटेट करते जाते हैं और जितना भी हमको टेंशन रिक्वायर्ड है, जो भी हमारी परमिसेबल लिमिट है टेंशन की, turnbuckle की भी, और जितना हमको स्लिंग को टेंशन क्रिएट देना है उतने पे टेंशन पे लाके उसको छोड़ दिया जाता है। और ये कभी भी अपने आप रोटेट नहीं होता, मीन्स ये लूज़ नहीं होता है ना, एट the time, काफ़ी टाइम के बाद होता है, लेकिन इमीडिएटली ये अपने आप रोटेट नहीं होता, क्योंकि इसमें जैम नट लगे होते हैं जो कि End फिटिंग्स को जैम कर देते हैं, थ्रेड को जैम करते हैं। चलिए फ्रेंड्स, इसी के साथ आज के वीडियो को ख़त्म करते हैं। मुझे उम्मीद है आपने turnbuckle के बारे में समझा होगा और आने वाले टाइम में जब आप इसको यूज़ करेंगे तो ये वीडियो को ध्यान में रखेंगे। हमने काफ़ी सारे वीडियोस बनाए हैं fabrication, production, manufacturing, supply chain पे, आप चैनल पे जाके देख सकते हैं। मैं डिस्क्रिप्शन में भी उन वीडियोस के लिंक शेयर करूँगा। और किसी नए टॉपिक पे आपको वीडियो जानना है तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, हम उस टॉपिक पर ही वीडियो बनाने की कोशिश करेंगे। वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन वाले बेल आइकन को भी प्रेस करें। Thank you friends, thanks for watching.